हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं ह्यूमन साइकोलॉजी से जुड़े एक ऐसे बिहेवियर की जिसमें कोई व्यक्ति जब आपकी तरफ अप्रोच करता है तो आप बहुत ऑकवर्ड या बहुत एप्रीहेंसिव फील करते हैं। तो ये जो फियर है आ, किसी व्यक्ति को उसकी एबिलिटी के अनुसार जो है काम करने से रोकता है। तो ये ऑकवर्डनेस जो है ये इसकी वजह से आप अपने रिलेशनशिप्स में जो है हेल्दीनेस जो है मेंटेन नहीं कर पाते हैं या अच्छे रिलेशनशिप नहीं बना पाते हैं और आपके, आप जो है बहुत सारी जगह लाइफ में पीछे रह जाते हैं जहाँ पर आपको ओपन होकर काम करना चाहिए था। तो ये जो बिहेवियर है इसको हम Shyness के नाम से जानते हैं या जिसको आम भाषा में आप कहते हैं कि ये व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा शर्माते हैं। तो Shyness को अक्सर जो है लो सेल्फ एस्टीम से जोड़ा जाता है, लेकिन ये दोनों ही चीज़ें बहुत ज़्यादा डिफरेंट हैं। शाई होने का मतलब कोई व्यक्ति जो है डिप्रेसिव नहीं है, वो उसका एक जो है हैबिट बन जाती है। तो ख़ास तौर से ये Shyness का नेचर जो है बच्चों में देखा जाता है, क्योंकि वहीं से ये जो है आपका बिहेवियर में ये चीज़ एंटर हो, हो जाएगी और आपकी पर्सनालिटी में ऐड ऑन हो जाएगी। तो इसके लिए जो है पेरेंट्स को ख़ास तौर से अपने छोटे बच्चों में इस बिहेवियर को नोटिस करना चाहिए, क्योंकि वो उनकी ओवरऑल पर्सनालिटी पे अफेक्ट डालने वाला है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो है इसके साइंस की बात करते हैं कि इस बिहेवियर को आप किस प्रकार से नोटिस कर सकते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा कि ये बच्चों में दिखाई दे रहा है, तो पेरेंट्स को सबसे पहले यही नोटिस करना है कि आपका बच्चा जो है कहीं ऐसा बिहेव तो नहीं कर रहा कि वो हर बात के लिए उसको आपकी सपोर्ट चाहिए, हर चीज़ के लिए वो आपके पीछे खड़ा हो जाता है, या इस कारण से वो आपसे दूर ही नहीं होना चाहता, क्योंकि अगर वो आपसे दूर होगा तो उसको सब चीज़ का सामना अकेले करना पड़ेगा, और अगर आप साथ हैं तो आप हर चीज़ में जो है उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो ये जो है सबसे बेसिक साइन है कि आपका बच्चा हर टाइम जो है आपकी शेडो में रहना प्रेफर करता है। तो इट मीन्स जो है वो जो उसमें Shyness जो है बहुत ज़्यादा आते जा रही है कि हर समय जो है उसको अपने आप को जो है कवर करने के लिए किसी की ज़रूरत है, और पेरेंट्स से अच्छा तो कवर अप करने के लिए कोई और हो ही नहीं सकता है। सेकेंडली, जो बच्चे स्टडीज़ में बहुत पुअर परफॉर्म करते हैं या जिन बच्चों को फ्रेंड्स बनाना डिफ़िकल्ट लगता है, उनको भी जो है ये Shyness के लिए जो है इवेलुएट इवेलुएट हम कर सकते हैं कि इन बच्चों में भी जो है ये Shyness जो है उनके बिहेवियर में बैठती हुई जा रही है।
इसके बाद जो बच्चे जो हैं बुलिंग का शिकार होते हैं, चाहे वो उनके स्कूल में है या उनके फ्रेंड सर्कल में है, तो वो बच्चे भी जो है इस बिहेवियर के रिस्क पे रहते हैं। इसके बाद क्या होता है कि जो बच्चे उनके फैमिली में या स्कूल में नेग्लिजेंस एक्सपीरियंस करते हैं कि उनको लगता है कि उनके घर में उनसे ज़्यादा उनके भाई बहन को ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंस दी जा रही है, या स्कूल में जो बच्चे जो है कम बोलते हैं, वो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो कम बोलता है वो शाय ही होता है। किसी किसी का नेचर भी थोड़ा इंट्रोवर्ट हो सकता है, लेकिन उस वजह से क्योंकि वो बच्चे बोल नहीं पाते तो उनको लगता है कि उनके टीचर भी उनको नोटिस नहीं कर रहे हैं और बच्चों में फिर धीरे धीरे वो जो है Shyness जो है उनके बिहेवियर में सेट होते चले जाती है। तो ये भी, ये साइन भी जो है Shyness के लिए जो है बच्चों की इवैल्यूएशन जब हम करते हैं तो उसमें हम नोटिस कर सकते हैं। तो ये तो हुए कुछ साइंस जिससे हम पहचान सकते हैं कि बच्चा जो है ये Shyness के बिहेवियर को अडॉप्ट करते जा रहा है। आ, लेकिन जो है इसके क्या कॉज हो सकते हैं, क्यों बच्चे ने अपने आप को ओपन अप करना नहीं सीखा है, तो उसके जो है कुछ रीजंस की हम यहाँ पर बात कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो ये जो बिहेवियर है वो 15 परसेंट इन इन्फेंट्स में इनबॉर्न टेंडेंसी हो सकती है कि अगर उनके पेरेंट्स में ऐसी क्वालिटी है तो बच्चा भी जो है शाय हो सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि जो बच्चा Shyness की बॉर्न टेंडेंसी के साथ पैदा हुआ है वो ओपन अप नहीं हो सकता है। तो ऐसा कोई इस चीज़ को हम हार्ड एंड फास्ट नहीं समझेंगे कि जिसकी जो है जेनेटिक्स में ऐसा है तो वो आगे जाके भी शाय ही रहेगा। इसके बाद जो पेरेंट्स जो हैं बच्चों पे जो है बहुत ज़्यादा कंट्रोल रखते हैं या बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव रहते हैं, उनके बच्चे भी शाय हो जाते हैं, क्योंकि जब उनको बोलने ही नहीं दिया जाएगा तो उनके मन में ये झिझक बैठ जाती है कि वो पब्लिकली बात ही नहीं कर सकते हैं। इसके बाद ये तो हुई बच्चों की बात। अगर हम एडल्ट्स में इस चीज़ को जज करने की कोशिश करते हैं तो एडल्ट्स में अगर आपका वर्क एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है कि आपको बहुत ज़्यादा जो है वो प्रेशर में रहना पड़ता है तो या फिर जो है आपको पब्लिकली बहुत ज़्यादा ह्यूमिलिएशन फेस करनी पड़ती है, तो फिर जो है एडल्ट्स में भी जो है ये शाय होना जो को जो है वो अपना कवर अप के तौर पे ले लेते हैं कि वो चुप रहना प्रेफर करते हैं बजाय कि बात करने के, और धीरे धीरे वो बिहेवियर जो है Shyness का उनके जो है उसको अडॉप्ट कर लेते हैं और जो है उनको फिर वही बेटर लगता है कि वो किसी से बात नहीं करें। तो जो है लोग भी यही समझने लगते हैं कि ये बहुत शाय हैं, ये बात नहीं करेंगे और वो एक तरीके से जो है फिर उसी कवरिंग के अंदर रहना प्रेफर करने लगते हैं। तो ये फ्रेंड्स कुछ कॉज हो सकते हैं कि जिस वजह से क्यों कोई जो है ये Shyness के बिहेवियर को अडॉप्ट कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे इम्पॉर्टेंट बात ये है, शाई होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन Shyness अगर आपकी पूरा पर्सनालिटी डेवलपमेंट को अफेक्ट करने लगती है तब हमें इससे बाहर निकलने की कोशिश करना बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर से पेरेंट्स को अपने बच्चों में कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए उनको इस Shyness की जो वेब है इससे बाहर निकालना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसके लिए हमने क्या करना है, यही चीज़ें जानना सबसे इस टॉपिक में इम्पॉर्टेंट है। तो जैसे कि मैंने कहा कि बच्चों में हेल्दी सेल्फ एस्टीम बनाने के लिए उनको जो है ये Shyness से ओवरकम हमें कराना बहुत ज़रूरी रहता है। तो इसके लिए सबसे पहले जो है आप जो है साइकोथेरेपी की हेल्प ले सकते हैं। उसमें जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं वो बच्चे को सोशल स्किल्स सिखा सिखाते हैं, जिससे कि आपका बच्चा पहले तो ये समझ पाएगा कि ये उसका बेसिक नेचर नहीं है, उसने एक बिहेवियर को अडॉप्ट कर लिया है और इससे बाहर निकलना उसकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। और जो है वो तभी ये चीज़ समझ पाएगा कि इससे जो है कैसे वो बाहर निकल सकता है। वो जो है बच्चों को जो है डिफरेंट टेक्निक सिखाते हैं बहुत इजी वेज़ के साथ, ताकि बच्चा जो है अपनी स्किल्स डेवलप कर पाए और जो है Shyness से बाहर निकल के अपना सेल्फ एस्टीम को ग्रो करे और लाइफ में भी जो है अपना बहुत अच्छे से सक्सेसफुल हो। क्योंकि अगर आप बोलेंगे नहीं हर चीज़ के लिए अपने पेरेंट्स के पीछे खड़े हो जाएंगे तो आपकी आइडेंटिटी डेवलप नहीं हो पाएगी। इस बात को समझना बच्चों को भी ज़रूरी है, तभी जो है वो इस बिहेवियर को छोड़ने की कोशिश करेंगे। सेकेंडली कुछ रिलैक्सेशन टेक्निक्स होती हैं, जैसे कि डीप ब्रीदिंग होती है, क्योंकि जो लोग बहुत शाय हैं उनको किसी के सामने बात करने में बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी होती है। तो इस एंग्जाइटी को ओवरकम करने के लिए आपको जो है कुछ ब्रीदिंग टेक्निक्स को अपनाना चाहिए, ताकि आप जो है जब एक पब्लिक एनवायरनमेंट में हैं तो आप कूल और काम रह करके अपना पॉइंट ऑफ व्यू सामने वाले के सामने रख पाएंगे। इसके बाद जो है आप ग्रुप थेरेपीज़ ले सकते हैं कि आपका जो फ्रेंड सर्कल है वो लोग कैसे बात करते हैं, तो वो आपको मोटिवेट भी करते हैं कि ये लोग जब एक सिचुएशन को डील कर सकते हैं तो why not you. तो यह जो ग्रुप में जो थेरेपीज़ होती हैं वो भी जो है आपके पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छा काम करती हैं। तो आप अपना जो है फ्रेंड सर्कल का हेल्प भी जो है यहाँ पर ले सकते हैं। इसके बाद पेरेंट्स कैसे बच्चे की हेल्प कर सकते हैं इस बिहेवियर से बाहर निकलने के लिए, तो ये भी जानना आ, हमारे लिए इम्पोर्टेंट है और पेरेंट्स की ऑफ कोर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है उनके बच्चे को जो है कॉन्फिडेंस उनमें बिल्ड करने के लिए। तो उनको जो है बच्चे में क्या चेंज आ रहे हैं इस पे बहुत ध्यान देना ज़रूरी है। अगर बच्चा Shyness की वजह से जो है आप कोशिश कर रहे हैं स्टिल वो एंग्री हो जाता है तो बच्चे को एंगर मैनेजमेंट आपने सिखाना है। हँसी मजाक में बच्चे को Shyness से बाहर निकालने की कोशिश कीजिए, बच्चे के साथ काइंड रहिए और जो है उसकी जो अगर वो आपसे कोई सीक्रेट अपना शेयर करता है तो उन सीक्रेट्स को आपने किसी को बताना नहीं है, नहीं तो बच्चा आपके ऊपर भी जो है अपना कॉन्फिडेंस खो देता है और वो फिर वो सीक्रेट को और ज़्यादा सीक्रेटिव बनने की कोशिश करता है। और बच्चे के प्रति कंपैशन शो करिए कि वो उसके लिए बहुत ज़्यादा कंसर्न है, उसको इस बिहेवियर से निकलना उनकी अपनी वेलबींग के लिए ज़रूरी है। तो इस प्रकार से जब आप बच्चे पे जो है कॉन्फिडेंस दिखाएंगे, उसको सारी चीज़ों के जो है इफ़ और बट्स जो हैं अच्छे से समझाएंगे, एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस उसके सामने खोल के रखेंगे, तो ऑफ कोर्स आपका बच्चा जो है आपके साथ कोऑपरेट भी करेगा। और आप जो है क्योंकि मैक्सिमम टाइम आप अपने बच्चे के साथ रहते हैं तो उसको इन सब चीज़ों से बाहर निकालना आपके लिए जो है ज़्यादा इजी भी है, क्योंकि आप अपने बच्चे की हर छोटी बड़ी चीज़ को समझते हैं, तो उसके पूरे बिहेवियर को जज करते हुए उसके साथ अच्छा बिहेव शो करते हुए बिना इरिटेट या गैर जो है एंग्री हुए जो है अपने बच्चे को इससे निकालना है, अपने बच्चे के प्रति काइंड काइंडनेस और कंपैशन आपने दिखाना है, तो आपका बच्चा भी डेफिनेटली जो है लाइफ में एक कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ेगा और जो है ज़रूर एक सक्सेसफुल लाइफ जो है आगे जिएगा। तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much friends for watching. Stay healthy, live well.